तो जैसे कि आप जानते हैं इस चैनल पर हम आपको डेली के इंडरी स्टॉक्स के टागेश देते हैं तो कल के लिए कि 25 ऑगुस्ट 2023 के रेचों आपको रेकमेंड कर रहे हैं वह यह IPCA Lab लेकिन उतना ही मार्केट नीचे की तरफ भी आ गई है और हमारे जो लेवल है 878.75 उससे सपोर्ट लेती भी नजर आ रही है फोर आपके चाट पर कापकर हमें याप तो यहां से में थोड़ सा और ख्लियर व्यू मिलेगा यहां पर दीके एक बुलिश के बली थी उसके एक बेरिष केंडल में लिए और बुलिश केंडल की वॉल्यूम काफी अच्छी थी लेकिन जो बेरिष कादल की वॉल्यूम है से काफी जादा नीचे बनी है काफी कम बनी है लेकिन कम होने के बावजूद भी केंडल की जो बॉड़ी है काफी अच्छी बन गई है आपर अपर आपके चार्ट पर शुच करते हैं यहां से लेगे मार्केट इस लेवल से सपोर्ट लेकर उपर की तरफ बढ़ती ही नसर आ कि अच्छी बावजूद ऑनी हम भी बनी हम थे लेकिन भी हो गारा काफी केंडल चार्ट पर शुच काल चार्ट बेख रहु एक तरफ प्लीष चैंडल से काफी कम होने के बावजूद भी बॉड़ी को चेक कि यहां पर जो पीस्ते को बड़ी है इस के बावजूद भी इसका जो तरफ दियान में रखें, बॉड़ी ग्रीन कैंल की काफी साथ स्ट्रॉंग बनी है और रेडी कैंल की जो बॉड़ी काफी वीक बनी है, तो यह इंडिकेशन देता है कि IPCA लाब जो है उपर की तरफ जा सकता है, तो इसलिए बाइस साथ की रेकमेंडे होगा, इसका और जो SL रहेगा, हमारी जो सपोर्ट लाइने से थोड़ से नीची के साथ रखेंगे, अराउंड 876.85 के पास, हम अपना SL रख सकते हैं, तो यह दू रख कर देजिए, IPCA लाब बाइस साथ के रेकमेंडे है, अगर वीडियो पसंद आई है, तो जल्दी से लाइक बिक्लिक